हेलो फ्रेंड्स आज की जाइके के सफर में मैं आज आपको ले जा रहा हूँ मतुरा मतुरा उत्तर प्रदेश में है और दिल्ली से इसकी दूरी लगबग डेट सो किलोमेटर है आज हम यहां पे आए हैं मतुरा की फेमस कचोड़ी खाने चलिए आइए अपने जाइके के सफ बना रहा हूं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन अन कर लीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडी डालू उसका वीडियो आपके पास पहुंच रहे तो चलिए आएए अपने जाइके की सफर की शुरुआत करते है मतुरा अपने जग प्र वह बेढ़ी को होता है बेढ़ी बेढ़ी के लिए एक बेदमी पूडी रहती है और जो दूसरी जो यहां परस्बसे फेमस आप है का नीग जब सेख्टित के जाती है वहां नीच का इंपने जाइके सफर में हम चलते हैं रूपा का नीच कोड़िवाले कहन पही देरे हैं और जिनोंने लाल टोपी पहनी हुई है इनका नाम ही रूपा है और इनके नाम से ये शॉप है बहुत ही खुश मुजाज आदमी है बहुत ही जिन्दा दिल आदमी है और आप देखिए सांस लेने की भी फुरसत नहीं है लगातार कस्टमर को उनकी जो मन ने के सहाँ हैं से एंको सफ किए जार या यह देखिए रश देखिया अपूर रा चारर तरफ से शाप गिरू पडिये कस्तलों से यह द Region को चारव ज़िम्रम वनने बनी जा रही है और कस्तमर को ये सर्व की जा रही है आए यह देखिए, यहां कचोडी बनती ही जाती है, एक राउंड खतम होता है, दूसरा राउंड शूरू होता है, दूसरा राउंड खतम होता है, तीसरा राउंड शूरू होता है, अनकिनत कचोडी यहां पर डेली बनती है, मेरे इसाब से हजारों की तादाद में कचोडी यहां इस दुकान का नाम चलिए आईए मैं आपको बताता हूँ यह दुकान इक्जैक्ली है कहां ताकि आपको यहां पहुचने में कोई प्रॉब्लम ना हो यहां का जो सबसे बड़ा लैंडमार्ग है इस शौप पे पहुचने का उसके लिए आपको विश्राम घाट आना पड़ेगा यह देखिए यह विश्राम घाट विश्राम घाट यह वो घाट है जहाँ बगवान कृष्प ने जब का वद किया था टो उसके बाद इस गाट पर-खार के आ कर के विश्राम किया था अभी से इसका नाम विश्रामगाट पड़ा और यह जो सामने आप नदी देख रहे है यह है यमना नदी रूपा कचौडी की जो लैंडमार्क है यह विश्रामगाट का साइनेज है इसके बिल्कुल सामने कि वो जो शॉप है वो है रूपा कचौडी वाले की चलिए आए इस शॉप पे चलते हैं कि भीड़ देखिए आप लोग लाइनों में खड़े हैं अपना नमबर के लिए और भाईसाब के बाद भूर्दत रही है इस सब कस्टमर को टेंट कर भाए है इस समय हम आगे हैं रूपा कचौडी वालों पे रूपा कचौडी मतुरा की सबसे फेमस कचौडी वाब में से एक है और यह फेमस है अपने इन रंगीन मिजाज वाले बाईसाब के लिए देखें कितने कलर्फुली ड्रेस्ट अब और यह बाथे पर चंदन का टीका पीला कुर्ता और यह लाल टोपी बेंड करके यह इनका ट्रेडिशनल अटायर है और यह फेमस है अपनी जलेबी और कचौडी के लिए इस तो बहुत बीजी है आप यह देखें कितने सारे तो यह देखिए यह जलेबी का साइज देखिया यह कितने कि होती है आदा किलों कि एक बजन में अब आप यह देखिए कचौडी कचौडी यह तेल की है जेसी की कचौडी नहीं है यह पर जो जलेबी है तो जेसी की की प्रिपरेशन है यहां पर आपको दोकला भी मिल जाएगा साथ में यह जलेबा पोहा और कचौडी यह है इस शौप की नंबर और दुकान का नाम यह जो शौप है बिलकुल जहां विश्राम घाट का साइनेज लगा हुआ है वहाँ पर यह है रूपा कचौडी वालों की रेट लिस्ट यह मैं आपकी रेफेरेंस के लिए इस वीडियो में डाल रहा हूँ चलिए आईए यहां पर जो शौप खा रहे हैं उसके बार में पुछते हैं कैसा लगा आपको खाने में यह पर आप आपको कैसा लगा जी पसंद आए आपको कि देखिए यह जिलेबा बन रहे है और इसको वजन मेरे हिसाब से कम से कम आदा किलो तो एक जिलेबे का जरूर होगा कि यह जिलेबा जो बनके रेडी होगे और इसकी कीमत है 460 रुपे किलो जो भी यह बचा दे दो बचा दे दो बाहरे हैं यह देखिए एक दम व्यस्त हैं यह बहुत ही खुश मिजाद आदमी है यह बहुत कम लोग होते जो इतने खुश मिजाद होते हैं और इनका तो सुभाव है यह आपके सुभाव के लिए ही जाने जाते पूरे मतरा में आपका जोड़ाई एक हमने भी एक कचोड़ी मंगा ली है दाल की फिलिग पूरी इसके अंदर और एक दम खसता कचोड़ी एक जाए जो जिसमें अग्यान की दरे चित्प्नी हुए है उसका नम है पचोड़ी वाजीवा तहीं मसाला अलग हो किया मेदा अलग हो गही तर चोड़ी पेल एक ज़या वाजीवा यह तो एक तोड़ा खा बहुत ही मसालेदार है और इसमें आपको सोफ और साबुत धनिया दिख रहा होगा चलिए आई इसको टेस्ट करते है अब यह सब्दी नहीं डाली है मैंने कट्टू की मेखी वाली है तो डाली है उतको अब बाद में डाला तो इसका टेस्ट ले ओके तल्वागा है चलिए आ आप अब डाला आपस्त, एंप्टू का सब्से किशा है क्या कहने चाहें आइप क्चवड बहुत ही है बहुत ही गवरता है मैंने क्टो टेब तरह जो इसका फ्लेवर है जो हीन का व्मेरार आ आ रहा है उह बहुत ही बड़ी है अब यह इसका ख्रों की चराया की तरह है पर रुपा पर रुपा पर हमने यह उडर किया है जेलेवी यह 10 ग्राम देलेवी है आत में मैंने ओडर किया है यह कि अर्फ लोग ला इताइटीव नोगा और यह अप्वा जिली आए इसको पेस्ट करते हो पताते हो क्या हुआ देशका थो जे अगर देशिकी की जेलेवी त बहुत ही बढ़िया, बहुत ही ज़े भी है यह, अब इसका ट्राइए करते है ज़ा टोका, बोका ने उपर ही मतारा डलाओ है, जिसके थोड़ा स्वाटी है, पर टेयर फ्राइज बहुत बढ़ी है, और यह है इनका प्राइज विरिंदावन का और मतुरा के जो फेमस फूड्स हैं, उनका भी एक डेटेल्ड वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस् अगर आपको मेरा व्लॉग को बंदा आया, तो प्लीज मेरे चैनल्स को लाइक करें स्ब्स्राइब कर लीजिए, और बेल आइकन ओन कर दीजिए, ताकि जैसी नया वीडियो डेले, आपके पास इसना मोटिफिकेशन आजाए, तिल नेक्स वीडियो, यॉर होस्त खबर जा को देल आइकनल surroundings को अीजिए कर दाएब के त amendments को अबड़ को अब़ाबद से पास ितता ह।